नमस्कार, मेरा नाम राहुल है। मैं जब कॉलेज में था तब से मुझे पता नहीं कैसे परंतु लड़कियों का पहनावा पसंद आने लगा, खासकर कर साड़ी। माँ ने मुझे बहुत बार उनके कपड़े पहने हुए पकड़ा है। मैं उनकी इकलौती औलाद था, इसलिए कैसे भी हो वो मुझे बहुत प्यार करती थी, पर मैंने माँ को सब कुछ बता दिया था। माँ ने भी मुझे स्वीकार किया, परंतु इसके बारे में घर के बाहर किसी को जरा भी भनक नहीं लगनी चाहिए ऐसा कहा था। जो भी करना है वो सब मेरे कमरे के अंदर। माँ ने कहा कि बाहर इसकी कानों-कान खबर नहीं लगनी चाहिए। वैसे मेरे परिवार में हम दोनों ही हैं। जब मैं छोटा था तभी मेरे पिताजी का देहांत हो चुका था। वो सरकारी कर्मचारी थे। बस मुझे अपनी पढ़ाई पूरी करनी थी, फिर मुझे सरकारी जॉब मिलने वाली थी। वैसे मैं कॉलेज के वक्त पार्ट टाइम जॉब किया करता था, तभी मेरे पास अच्छे खासे पैसे भी बन गए थे। ज़्यादातर मैं पैसे बचाकर रखता था, कॉलेज की फीस मैं खुद भरता था। एक लड़की से मुझे प्यार भी हुआ था, पर एक दिन उसने मेरे फ़ोन में मेरी साड़ी पहनी हुई फ़ोटो देख ली और उस दिन के बाद मुझसे ब्रेकअप कर लिया और अपने सहेलियों को ये बात बता दी और हर दिन उनका ग्रुप मुझे चिढ़ाता रहता था कि देखो छम्मक छल्लो आ गई। मुझे तभी बहुत बुरा लगा। फिर मैंने उस दिन के बाद मैंने कॉलेज में किसी से दोस्ती नहीं बनाई। धीरे धीरे मेरी ड्रेसिंग अच्छी होने लगी। माँ भी मुझे देखकर मुंह बड़ा कर लेती। मेरे पास खुद के दस बारह ब्लाउज हो गए थे और खुद की पांच साड़ियाँ जो मैं फेस्टिवल के दौरान घर पर ही पहना करता था। क्रॉस ड्रेसिंग के साथ साथ मैंने पढ़ाई पर भी जोर लगाया था। मेरे दोस्त ना होने के कारण मुझे पढ़ाई के अलावा दूसरा कुछ पर्याय नहीं था, वो एक अच्छी बात थी। जब भी मैं साड़ी पहनता तभी घर के कामों में माँ की मदद करता। एक दिन माँ ने मुझसे कहा कि मैं चाहती थी कि मेरी एक बेटी भी हो, पर तूने मेरी वो इच्छा भी पूरी कर दी। फिर मैंने भी भावुक होकर कहा कि माँ तुम ऐसा क्यों कह रही हो, मैं तो आपकी बेटी ही हूँ, आपकी बेटी अब शादी के उम्र की हो गई है, क्या आप उसे दुल्हन के रूप में देखना नहीं चाहोगी? क्यों नहीं, जरूर देखना चाहूंगी। उसके बाद मैंने किराए पर लाल रंग की लहंगा चोली ले ली और एक ब्यूटी पार्लर वाली से फोन पर बात करके उनको सारी बातें बताकर मेकअप के लिए मनाया और एक दिन देखकर मैंने दोपहर को पार्लर वाली को बुलाया। वो एक लड़की को साथ लेकर आई थी।
माँ ने उन्हें पानी दिया और फिर मेरे रूम में जाकर मेरा दुल्हन का गेटअप शुरू हुआ। पहले उन्होंने मेरे आईब्रो को शेप दिया और कहा कि आपको वैक्सिंग भी करनी पड़ेगी, पर वैक्सिंग के लिए मैं तैयार नहीं था। सर अगर आप वैक्सिंग करोगे तो इस लुक में चार चाँद लग जाएँगे। देखो आपके हाथों पर छोटे छोटे बाल हैं, आपकी छाती पर भी बाल है। अगर इन्हें हम निकालेंगे तो आपका लुक और भी अच्छा दिखेगा। फिर मैंने ठीक है कहा। फिर उस दूसरे लड़की ने मेरी वैक्सिंग की तैयारी की और गरम गरम वैक्स मेरे हाथों पर लगाकर वैक्स की पट्टी से खींचने लगी। मैं दर्द के मारे बिना आवाज़ करे सब सेहन कर रहा था। और वैक्सिंग होने के बाद मुझे ठंडे पानी से नहाने के लिए कहा। नहाने के बाद देखा तो मेरे हाथ एकदम चिकने और मुलायम हो गए थे। खुद को सुखाकर कपड़े पहनकर मैं फिर अपने रूम में चला गया। सर आप क्या पहनने वाले हो, क्या एक बार मुझे दिखा सकते हो, क्योंकि उसे मैच होने वाला मेकअप मुझे करना पड़ेगा। फिर मैंने अलमारी से वो बैग निकली जिसमें वो ड्रेस थी। बैग खोलकर मैंने उन्हें वो ड्रेस दिखाई। सर आपकी चॉइस तो बढ़िया है, thanks, पर आप मुझे सर मत कहो, मुझे राहुल नाम से बुलाओ। ठीक है राहुल जी, और मेरा नाम अनीता और ये मेरी सहेली रूपाली है। रूपाली ने भी छोटी सी आवाज़ में मुझे हाय कहा। मैंने उसे स्माइल देकर हाय कहा। फिर सब सेटअप करके मेरा मेकअप शुरू हुआ। पहले मेरे चेहरे के बाल क्रीम लगाकर निकाले और चेहरा साफ किया। मेकअप करते करते वो मेरे से बातें कर रही थी। वैसे राहुल जी अगर बुरा ना मानो कुछ पूछ सकती हूँ? जी अनिता जी पूछो। वैसे मैंने आज तक किसी लड़के का मेकअप नहीं किया है, यह पहली बार है, तो मेरी और कुछ कमी रह जाए तो बेझिझक बताइएगा। और वैसे आपने मुझे ही क्यों चुना? मेरा मतलब यहाँ बहुत सारी पार्लर है और ये दुल्हन का रूप, मेरा मतलब क्यों? अनीता जी अगर आप मुझसे एक वादा करो कि ये आज जो कुछ भी हो रहा है इसके बारे में बाहर किसी को पता नहीं चलना चाहिए, और यहाँ बहुत सारे लोग हमें पहचानते हैं, तो मैं दूर के पार्लर से बात करना सही समझा। मैं भी आपसे कुछ कहना चाहता हूँ रूपाली जी, आप भी किसी से मत कहना। Yes, you can trust us. हम यह किसी को नहीं बताएँगे राहुल जी। तो ठीक है, सुनो, मैं एक क्रॉसड्रेसर हूँ, मतलब मुझे लड़कियों के कपड़े पहनना अच्छा लगता है और बहुत बार पकड़े जाने पर ये बात मैंने माँ से भी कही और उन्होंने भी मुझे स्वीकार किया। पता नहीं क्यों पर मुझे अच्छा लगता है। आप कुछ ऐसा वैसा मत समझ बैठना, यह बस एक शौक है।
पर यह हम पहली बार सुन रहे हैं तो अजीब लग रहा है। अजीब तो होगा ही, ये बात मेरे गर्लफ्रेंड को भी पता चलने पर उसने मुझसे बात करना बंद किया। वैसे मेरा नसीब ही खराब है कि कोई मेरी भावना को समझ के नहीं लेना चाहता। माहौल थोड़ा सैड हो गया, फिर तुरंत मैंने टॉपिक बदला, मैं आपसे बात करने के लिए डर रहा था क्योंकि मेरा भी पहली बार ही था, मुझे लगा कि आप मना करोगी। फिर अनिताजी ने कहा कि मैं भी थोड़ी घबराई हुई थी, पर अगले दिन रूपाली ने मुझे मनाया। इसके लिए मैंने रूपाली को thanks कहा और उसने मुझे स्माइल दी। लगभग मेरा पूरा मेकअप हो गया था, अब बस विग लगाना बाकी था। अनिताजी बोली। विग ड्रेस पहनने के बाद फिर उन्होंने ड्रेस निकाला और मेरे पास आई। तो मैंने कहा, मुझे एक मिनट दोगी? मैंने दोनों को रूम से बाहर जाने के लिए कहा और उनके जाते ही मैंने लेडीज इनरवेयर पहने और लहंगा चढ़ाया और उसकी नाड़ी की गांठ बांध दी और फिर से दोनों को अंदर बुला लिया। दोनों मेरी ओर देखकर हंस पड़ी। अनिताजी उम्र में मुझसे बड़ी तो थी, फिर भी वो मेरा आदर कर रही थी। वो उनका बढ़प्पन था जो मुझे अच्छा लगा, इसलिए मैं सारी बातें उनसे शेयर कर रहा था। फिर चोली पहनाने से पहले मेरी ब्रा में कपड़ों का इस्तेमाल करके उभार बनाया और फिर से कुर्सी पर बैठने कहा। रूपाली ने मेरे पैर और हाथ के नाखूनों पर लाल नेल पेंट लगाई और आखिरी में उन्होंने खुद का बालों का विग लाया हुआ था, जो मैंने सोचा नहीं था। शायद अनिता जी पूरी तैयारी के साथ आई हुई थी। विग पहनकर बालों का जुड़ा बनाकर उस पर नकली फूलों की मालाएं पहनाईं। बाल सेट होने के बाद मैंने खुद को जो आईने में देखा तो मैं पागल हो गया, मुझे खुद से ही प्यार होने लगा। मेरी खुशी देखकर अनिताजी बोली, अरे रुको तो दुल्हनिया अभी पूरी तैयार कहाँ हुई हो, आओ जल्दी बैठ जाओ। फिर अनिताजी ने मेरे बालों पर स्प्रे मारा जिससे बाल बिखर ना जाए। और फिर उसके बाद उन्होंने एक बैग लाई थी, उनमें बहुत सारे गहने थे जो मेरी ड्रेस पर मैच हो वो चुने और मुझे पहनाए। उन्होंने देखा कि मेरे कान भी छिदे हुए हैं, सभी गहने भारी थे, मुझे मज़ा आ रहा था। दोनों हाथों में चूड़ियाँ, पैरों में पायल, कान में झुमके, गले में हार और नाक में नथनी। अनिताजी ने आखिर में दुपट्टा मेरे सर के ऊपर से दोनों बाजू में छोड़ दिया और कहा कि अब दुल्हन तैयार है शादी के लिए। फिर उन्होंने मुझे पीछे से पकड़कर आईने के सामने लेके गई।
मैंने खुद को आईने में देखकर आंखें नीचे कर ली। अरे शर्माओ मत, चलो अब अपनी माँ से मिलो। मैंने माँ को आवाज़ लगाई और माँ मेरे कमरे में आ गई। माँ तो एक वक्त के लिए पुतले की तरह एक जगह पर खड़े रहकर देखती ही रह गई और देखते ही उनकी आंखों से आंसू आने लगे। मैंने देखते ही माँ के पास जाकर माँ को गले लगाया और उन्हें रोने से रोक लिया। माँ ने उन दोनों के काम की तारीफ की। फिर माँ ने सभी के लिए चाय बनाई। थोड़ी देर बातें की। मैंने उन्हें मेरी ड्रेसिंग की फोटो दिखाई जिसमें मैंने साड़ी पहनी हुई थी। वो फोटो को देखते हुए अनिताजी बोली, माँ जी साड़ी मस्त पहनाई है। तभी माँ बोली, बेटा वो साड़ी उसने खुद से पहनी है। सच में देख रूपाली, तुझे अब तक साड़ी बांधनी नहीं आती और राहुल जी को देख, सच में कोई भी औरत शर्माएगी ऐसी बांधी हुई साड़ी देखकर। देर हो रही थी। अनिताजी ने कहा कि अब हमें निकलना पड़ेगा। तभी मैंने अनिताजी से जितने पैसों की बात हुई उतने पैसे दे दिए, पर उन्होंने मेरे से कम पैसे लिए और कहा कि फिर कभी ज़रूरत पड़े तो याद करना, और कल रूपाली आएगी सारा सामान लेने, आज आप दुल्हन का गेटअप एंजॉय कीजिए। उसके बाद मैंने फ़ोन भर भर के फ़ोटो खींची, जितनी मेरी लड़का होने की भी नहीं थी। पूरी शाम मैंने खुद को आईने में ही देखकर बिताई। फिर माँ ने मुझे चेंज करने को कहा तो मैंने लहंगा चोली उतारकर पार्टी वाली साड़ी पहनी। अनिताजी ने ऐसा मेकअप किया था कि मुझे उतारने का मन नहीं कर रहा था। आखिरकार रात को सोने से पहले मुझे मेकअप उतारना पड़ा और अनिताजी की चीज़ें मैंने एक बाजू में रख दी और आज मैं शांति से सो गया। अगर कहानी आपको अच्छी लगी तो लाइक और कमेंट करें, हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।